पूरे हिंदुस्तान में पूरी दुनिया में पिछले 5-6 महीने से जो एक महौल चल रहा है जिससे आप वाकिफ हैं यह जो वबा है कोरोना वाइरस का इसके कारण तमाम जिंदगी बिल्कुल एहतिहाद के साथ निकल रही है अगर आप हैदराबाद में देखें तो शुरू से ही हर मज़ब में चाहे वो हिंदूओं का राम नौमी हो हनुमान जैन्ती हो और अभी जो तुरंद गुजरा बोना लू जिसका एक बहुत एहमियत है है हैदराबाद में हमारे क्रिशन कम्यूनिटी में बिशप थुमबाला के तरफ से जो इनिशियेटीव था इस्टर में जिसमें की लाइव स्ट्रीमिंग किया गया फर्स टाइम वीडियो के मारफ़त से और गुड फ्राइडे को देखा गया फिर हमारे मुस्लिम भाई बहें जो हैं रमजान में भी देखे कि बहुत एहतिहाद के साथ सब लोगों ने रमजान को मनाया इद को मनाया चुकि ऐसा महौल शायद पहले कभी इतिहास में नहीं आया और इसलिए सभी के कॉपरेशन से और अल्ला सुभानाव ताला के रहम से आज अगर हैदराबाद में दूसरे बड़े शहरों के कंपैरिजन में हमारा नंबर इंफेक्शन का कम है डेथ का कम है तो इसका वज़ह यही है कि सभी लोगों ने मिल कर इस वबा से एक साथ लड़ने का जो एक डिसिजन लिया सब शरीक हुए और इसी स्पिरिट से हम लोग आगे भी चलेंगे तो बक्रीद में भी हम लोग इसी तरीके से आगे आप लोगों से बुजारिस कर रहे हैं जैसा कि पहले सभी फेस्टिबल में हुआ था रमजान में भी हुआ था कि कहीं बड़ी गैदरी कहीं जमात नहीं हुई थी जैसा कि आप जानते हैं ये बड़ा चोर किसम का वाइरस है ये चुपके से आपके शरीर में दाखिल हो जाएगा अगर आप किसी के करीब जाएंगे दोगज की दूरी बहुत जरूरी है और इसलिए हमारे गर्फ्मेंट के तरफ से और हमारे बुज़ूर्ग आलिम के तरफ से लागातार कोशिश है सभी मजजिद में हमेशा लोग कहते रहते हैं कि घर पे ही अपना नमाज अदा करें और अगर मजजिद आना है तो घर से पहले घर में ही वजू करके आएं तो इन सब बातों का एहतिहात हिदरबाद में हम लोग सब पिछले पांच महीनों से करते आ रहे हैं और अभी बकरीद में भी मुझे यकीनन पूरा भरोसा है कि हम लोग सब मिलकर सबसे पहले जिसको कहते हैं आज हम लोग सेफ बकरीद सेफ इद का एक नारा देंगे शायद ही कोई हैदरबाद का घर है जिसमें बच्चे नहीं है जिसमें बुजूर्ग नहीं है जिसमें ऐसे लोग नहीं हैं जिनके पास बीपी, हार्ट या कुछ मुटापा इस तरह का बिमारी न हो उन लोगों को बचाना सबसे जरूरी है और उनको बचाने के लिए सबसे पहला चीज यही है कि हम लोग कम से कम दूसरे लोगों से मिलें मुबारक बाद, जुबानी मुबारक बाद पेश करें गले मिलने की जरूरत नहीं है महौल ऐसा है अगर जान बचेगी तो आगे आप अगले बार चार और बकरे भी पुर्बान कर सकते हैं लेकिन अभी बज़र्गों को बचाएं, बच्चों को बचाएं इसलिए जो बड़ी-बड़ी मस्जिदें हैं जैसे मक्का मस्जिद, शाही मस्जिद वहां के जो कॉंपिटेंट अथॉरिटी हैं उनके तरफ से भी है जरूर महौल अभी कोई बहुत बदला नहीं है रमजान के महीने से रमजान के महीने में अगर आप देखिए तोटल नंबर ओफ पॉजिटिव केसेज जो आये थे हैदराबाद में ही नहीं, तमाम हिंदुस्तान में उस महीने के कंपैरिजन में अभी नंबर्स जादा है इन्फेक्शन के नंबर्स जादा है और जिसके कारण डेख के नंबर भी जादा है तो ऐसे हालात में कहीं भी जमात का इकठा होना बिल्कुल छीक नहीं है जैसा कि आप लोगोंने World Health Organization के गाइडलाइन्स पढ़े होंगे Indian Council for Medical Research ICMR के तरफ से जो लागातार गाइडलाइन्स निकलते रहती है उसमें भी इसका जिक्र है कि किसी भी तरह का religious gathering किसी भी मजभब का वो बिल्कुल ठीक नहीं है अभी और वही एक ऐसा मौका है जहां ये virus जहां अभी तक नहीं गया वहां भी जा सकता है एक दूसरे के transmission से तो ऐसे महाल में किसी भी तरह का gathering बाहर बिल्कुल उचित नहीं है और मैं आप सबों से हाँ जोर कर गुजारिश करता हूँ कि आज की तारीख में अगर सबसे जरूरी चीज कुछ है तो आपका जिंदगी आपका जीवन आप स्वस्त रहें आप healthy रहें इससे ज़्यादा जरूरी कोई चीज नहीं है और सिटी पुलीस के तरफ से मुझे बहुत खुशी होगी कि अगर आप सभी को ये समझाएं कि ऐसे मौके पे अभी जो एहतिहात रमजान में सब लोगों ने दिखाये थे वही अभी बकरीद में भी रखें कोरोना वबा से जो लोग affected हुए और उसको हरा कर जिसको हम लोगों हम लोगोंने नाम दिया कोरोना conqueror कोरोना को हरा कर जो वाफस department में दुबारा duty शुरू किये वो हमारे लिए source of inspiration है उनका confidence हमारे लिए हम सब के लिए एक मिसाल है एक बात उसमें से हमारे officer ने बहुत अच्छी कही वो मैं यहाँ पर कहना चाहता हूँ चुकि बकरीद के समय sacrifice कुर्बानी दी जाती है तो एक चीज़ का जहन में जरूर है रखें कि जो कसब कसाई लोग हैं जो जो कुर्बानी करते हैं जो काटते हैं जानवरों को वो सेहत मंद है या नहीं उनका सेहत बहुत जरूरी है अगर वो खुद सेहत मंद नहीं है तो वहां से भी ये वबा दूसरे जग़ पहलने की गुझाईस लेती है तो मैं आप सबसे गुझाईस करता हूँ कि जहां से भी आप लोग जा रहे हैं गोश्ट लाने एक पर उसका भी ध्यान रखें कि जो कसाई लोग है उनका हेल्थ बहुत जरूरी है पूरे सोसाइटी के लिए बहुत बहुत जरूरी बहुत सबत मिलता है और आज की तारीख में उस कुर्बानी की एहमियत पहले से ज़ादा है आज सबसे पहले तो मुझे कुर्बानी देनी है अपने उन सभी आधतों की जिसके कारण ये कोरोना वाइरस बहुड सकता है मुझे कुर्बानी देनी है कि मैं किसी से गले मिलकर उसको ग्रीप नहीं करूँ जुबानी ग्रीटिंग्स करूँ ये भी एक तरह का कुर्बानी है चुकि सब लोगों को गले मिलना बहुत अच्छा लगता है और पहले लोग मिलते भी थे और अच्छी बात है लेकिन अभी के महाल में उसकी कुर्बानी देनी होगी उससे अलग रहना होगा हम लोगों को इसी तरीके से जो हमारे घर में जो बुजूर्ग है किसी भी हालत में उनको बाहर नहीं आने देना है जो छोटे बच्चे हैं उनको बाहर नहीं आने देना है तो इन सब आदतों की कुर्बानी देनी है आज हमारे देश में बहुत जरूरी है कि हम अपने उपर कंट्रॉल रखें अपनी उन हर आदतों का कुर्बानी दें जिस से कि ये चोर वाईरस जो है कुरोना ये जो चाइना ने पूरे दुनिया को एक अपने तरफ से ऐसा आजीब तोफा दिया कि पुरा दुनिया परेशान है उससे उससे बचने के लिए जिस चीज़ों की कुर्बानी देनी है हम लोग देंगे लॉक टाउन खोलने के बाद दोनों चीज़ की एहमियत बढ़ी लाइफ और लाइवलिहुड लाइफ को भी बचाना है और लाइवलिहुड को भी बचाना है खास करके जो हमारे गरीब लोग हैं जो सुबह से शाम को मेहनत करके रात का खाना खाते हैं अगर उनकी रोजगार हम लोग बंद कर देंगे तो ये बहुत बड़ा गुना होगा और इसलिए रोजबर्णा की जिंदगी हमेशा आगे चलती रहनी चाहिए और पब्लिक में जो अवेरनेस है पहले से बहुत ज़ादा हुआ है 90 तू 95 परसेंट लोग मास्क लगा कर रोड पर चल रहे हैं लेकिन अभी भी लगवग दो हजार से धाई हजार लोगों को सिटी पुलिस के तरफ से हर रोज फाइन होता है कि वो पब्लिक प्लेसेज पे मास्क के बिना गूमते हैं मैं उन सभी से गुजारिस करता हूँ कि आप अपने लिए अपने परिवार के लिए अपने बच्चों के लिए उनकी सेहत के लिए जरूर मास्क पहने आप हेल्दी हो सकते हैं लेकिन आप इस वाइरस के कैरियर भी हो सकते हैं हो सकता है कि आप में ये सिंटम न दिखे लेकिन आपके संपर्प में जो लोग आएंगे उनको ये जरूर इंफेक्ट करेगा इसलिए नंबर अगर थोड़ा उपर जा रहा है या थोड़ा नीचे आ रहा है उससे अपनी साफधानी में कमी नहीं होनी चाहिए एहतिहाद जरूर बरतना चाहिए कम से कम अभी मुझे लगता है कि से तीन महीने तक तो बहुत जरूरी है कि हम लोग strictly follow करें, implement करें जो भी government की guidelines है ICMR की guidelines है सबसे पहले तो जो हमारे देश का जो कानून है उस कानून के तहट जो भी prohibited animals हैं जैसे cow, camel या इस तरह के जानवर जिनका agriculture में अभी तुरंत use हो रहा है उनकी कुर्बानी न दी जाए और जो भी लोग कुर्बानी दे रहे हैं जो जबह कर रहे हैं वो जो एक hygiene के तरीके से होता है जो चाकू या जिससे cut कर रहे हैं वो कहां से लाए उसको अच्छे तरीके से sanitize जरूर कर ले हर चीज का sanitization करना बहुत जरूरी है एक बहुत अच्छा सिलसिला है बकरीद में की लोग गरीबों को देते हैं अपने परोसियों को देते हैं गोश्ट उसमें भी थोड़ा सा धानी बरते हैं कि अगर एक जगह से कहीं infected गोश्ट बाहर निकल गया तो वो बहुत लोगों को infect कर सकता है इसलिए हमने पहले गुजारिश की थी कि जो कसब लोग हैं उनका health बहुत important है कि वो स्वस्ट हैं वो कैसे हैं और घर में जो भी लोग जो भी लोग cutting कर रहे हैं उनका हाथ साफ रहना चाहिए जहां तक संभव हो हाथ में दस्ताने पहन ले, गलफ्स पहन ले और उसके बाद जवा करें तो बहतर होगा जो हमारे भुजूर्ग हैं हमारे Islamic scholar हैं जो हमारे आलीम हैं उनसे मैं दर्प्रास करता हूँ कि कुछ रास्ता निकाले कुछ सोचे क्या दो ईद की नमाज एक वक्त में हो सकती है क्या इस तरह का कुछ सिलसिला अगर सोचकर वो कुछ निकालेंगे तो इसमें सबकी भलाई है सभी के हेल्थ के लिए सभी के ववा से बचने के लिए थोड़ा मदद मिलेगा ये हमारी एक अपील है विन्सिटी का अजम हर एक को साहब जाइदाद बनाना इसी इरादे से विन्सिटी डेवलपर्स बार बार लगातार और हर बार बहतरीन और काम्याब वेंचर्स पेश करते आ रही हैं जहांगीर पीरा के बिलकुल दामन में विन्सिटी का एक नया वेंचर्स शुरू हो चुका है सौगस का प्लॉट चार लाक रुपे में नगद्यासान अकसाद पर प्लॉट्स खरी दिये तमाम बड़ी-बड़ी कंपनियों से घिरा हुआ वेंचर जो आबादी के बीचों बीच है गेटेड कम्यूनिटी में क्लियर टाइटल, स्पॉर्ट रेजिस्टेशन, ग्राम पंचायत अप्रूफ, वाटर, एलेक्ट सिटी और ट्रांसपोर्ट की सहूलत बैंगरूर हाईवे से बिलकुल करीड वेंच सिटी डेवलपर्स, अनगिनत काम्याब वेंचर्स का रिकॉर्ड रखने वाले बुकिंग का आगाज हो चुका है, मुलाकात करें वेंच सिटी डेवलपर्स, च्वाइस फंक्शन हॉल के बाजू, चंदराइन गुप्टा, हैडरबाद